हालो हाई फ्रेंट्स आज अपने इस वीडियो में प्लास 10 का चैप्टर नंबर 1 रियल नंबर्स एक्सेज 1.5 का 6 कोशिन सॉल करेंगे देखेंगे 6 कोशिन क्या है इसको अपनको x प्लेस वाई बाई एक्स के फॉर्म प्लेस वाई बाई एक्स के फॉर्म के अपनको वाई उसका फाइंड आट करना है गचलत के अपन फर्स प्रिस्ट रखिएंगे जुट्यों आग एक्से प्लाग य लोग वाई बीक यॡ हॉर्म पर एक्सल अक्यल लूगी अपन इसको इख प्लाग लग में यदर अगिल आख बानको अप्लेस यदर अधिन प्लाग फ्लाग य। plus log b to the base n is equal to log a into b to the base n करेंगे okay friends log a into b to the base n so अभी अपन ये अप्लाई करने पर अपन विदर क्या आ जाएंगा log x plus y by 3 is equal to 1 by 2 क्या अभी मैं directly इसको log xy लिख हूंगा log x5 लिखूंगा okay friends log x5 लिखूंगा ये अपने को आ जाएंगा so next देखे friends इसके बाद मैं अभी अपन होर क्या कर सकते हैं इधर 1 by 2 है friends 1 by 2 log x x into y है इसको अपन क्या अप्लाई कर सकते हैं अभी अपन इधर देखे friends log a to the base sorry log a to the power of b to the base n is equal to b into log a to the base n तो देखे friends ये क्या है left right hand set का पार्ट है तो अभी अपन को left hand set के form पर लिखना है इसको okay so इसको कैसा लिखेंगे friends log x plus y y3 is equal to क्या मैं log x5 power 1 by 2 हो जाएंगा ना directly okay so power 1 by 2 हो जाएंगा तो अभी अपन क्या करेंगे इधर इदा देखे friends दोना तरफ से अपन लॉगरिथम निकाल दिएंगे so eliminating logarithm from both sides okay logarithm के value logarithm zone जागे से अपन निकाल दिएंगे तो अपनों क्या बचेंगा फ्रेंड्स x plus y by 3 is equal to x wife over power 1 by 2 ओके यही value आएंगा ना friends तो अभी अपन इसको क्या करेंगे अभी अपनको square root on both side करेंगे sorry squaring on both side करेंगे not square root squaring on both side squaring on both side करने पे friends squaring on both side करने पे क्या हो जाएंगा x plus y by 3 whole square is equal to x wife 1 by 2 by whole square so देखे friends इसको क्या मैं x plus y whole square by 3 square separately मैं इसको लिख लूँगा so next क्या हो जाएंगा यह square 2 cancel हो जाएंगे तो directly अपनको xy बच जाता इतर okay so क्या अपन इसको x plus y square को क्या यह अपने को a plus b के form पे है तो a plus b whole square क्या हो जाएंगा आपने को a square plus 2ab plus b square okay friends so अभी अपनको a square plus 2ab plus b square के form पे लिखना है उपर को so कैसा लिखेंगे friends x square plus 2xy plus y square by 3 square को क्या लिख सकते है पर 9 लिख सकते है क्यूंकि 33 जा 9 हो जाता equal to xy okay friends so next अभी अपन क्या करेंगे यह 9 को मैं right hand side पे लिख जाओंगा x square plus 2xy plus y square is equal to 9xy यह 9 right hand side पे तो मुल्कुल जाता है x5 से so 9x5 हो जाता अभी देखे friends 2x5 को मैं right hand side पे send करूंगा तो positive negative में हो जाएंगा so x square plus y square is equal to 9xy minus 2xy so यह क्या हो जाएंगे friends x square plus y square is equal to 7xy हो जाएंगा okay friends 7xy so अभी अपन क्या करेंगे xy को यह left hand side पे लेकर आजाएंगे okay so left hand side पे लेकर आजाएंगे so अभी अपन क्या करेंगे x square plus y square divided by xy मैं just xy को लेकर रहा हो तो इधर क्या बचेंगा just 7 रहेंगा okay friends अभी आपने separately इसको white करेंगे x square by xy plus y square by xy देखे फ्रेंट्स इधर से x और x square cancel हो जाता y square और y cancel हो जाएंगा और यह तो 7 का 7 रहेंगा अभी बचेंगा क्या आपनको friends x by y plus y by x is equal to 7 so अपने को question में क्या पूचा देगे friend x by y plus y by x पूचा है so अपने को x by y x by y plus y by x is equal to 7 आपको आपको समझ में आँगा friends इस तर आप उनको इस question को solve करना okay friends आपको वीडियो कैसा लगा है जरूर मुझे comment box में comment करके बताई है अगर आपने इस channel पर नहीं है तो subscribe कर लीजिए अपने दोस्तें के साथ इस वीडियो को share भी कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद रहा तो जरूर लाइक करिए कुछ doubts है तो comment section में comment करिए thank you